गुद मॉनिंग स्टूडेंट्स, आम लोग इंग्लिश टीचर, दिस वीडियो लेक्चर इस फोर ग्लास पोर, स्टूडेंट्स, आज हम लोग इंग्लिश में सेकेंड लूप जिसका नाख कनवर्सेशन है पढ़ेंगे, पिछले क्लास में हम लोग चैप्टर बन कमेंट कर दियत है, आज हम लोग चैप्टर टू को पढ़ेंगे, जिसका नाम है आवर बॉड़ी, इस हमारा सरी है, तो यह टीचर और स्टूडेंट के बिच में कॉनवर्सेशन है, टीचर स्टूडेंट से बास्चित कर रहा है है, टीचर सवार बुछ रहे हैं स्टूडेंट से जि हमार शडीर को बारे सलो बहुत बार पार्ट गाठैज है, तो इस स्मय प्रॉड़ी नाम विनापे मर्वन या structure of bones in our body called, it means हमारे शरीर का bone structure यानि शरीर के हड़ियों की बनावड जोगा है, उसे क्या कहते हैं, तो student जवा कहते हैं, the frame या structure of bones in our body is called skeleton, हमारे शरीर के हड़ियों की बनावड को skeleton कहते हैं, next question teacher पुषता है, how many bones are there in our body, it means हमारे शरीर में कितने bones हैं, तो student जवा कहते हैं, there are 206 bones in our body, हमारे शरीर में 206 हड़ी हैं और चाइड में 213 हड़ी होते हैं, next question teacher पुषता है, what are the two intestines known as, it means जो दो intestines होते हैं, जो दो आथ होते हैं, उसे क्या कहते हैं, students जवाद आता है, the two intestines are known as bobble, उसे bobble कहते हैं, जो दो intestines होते हैं, next question teacher पुषता है, how many kidneys do we have, हम लोगों के पास कितने kidney हैं, student जवाद आता है, we have two kidneys, हम लोगों के पास दो kidney हैं, teacher kids, next question पुषता है, which organs helps us to breathe, कौन सा औरगन जो है वो, breathe करने में, सांस देने में सहायता करता हैं लोगों को, student जवाद आता है, lungs and nose, lungs और nose जो है वो, helps us to breathe, help करता है हमारे सांस देने में, next question पुषता है, how many lungs are there in our body, हमारे सरीर में कितने lungs हैं, student जवाद आता है, there are two lungs in our body, हमारे सरीर में दो lungs हैं, next question पुषता है, which organ helps to pump blood, कौन सा औरगन जो है वो, blood को pump करने में सहायता करते हैं, pump means, पहुचाने में सहायता करते हैं, students, heart, organ helps to pump blood, heart जो है हमारा heart organ जो है वो, blood को pump करने में सहायता करता है, next question पुषता है, where is food digested in our body, हमारे body में food जो है वो, कहां digested होता है, कहां पचता है बोजन, student जवाते तरह है, the food is digested in the small intestine, हमारे सरीर में बोजन जो है, वो small intestine में digest होता है, next question teacher पुषता है students, where does the brain lie, it means, कहां पर brain जो है वो, lie करता है, राता है, इस्तित होता है, the brain lies with skull, brain जो है वो, skull में अवस्तित होता है, इस्तित पूपरी में, next question पुषता है, what covers the bones, bone को क्या cover करके रखता है, student जवाता है, the bones are covered by muscles and skin, bones जो है वो, muscle और skin के द्वारा कवर रहते हैं, next question, how many teeth does a child and an adult have, it means, एक बच्चे में और एक वेस्ट मोन से में, कितने दाथ होते हैं, student जवाते हैं, a child has 20 milk teeth, बच्चों में 20 दाथ होते हैं, while जब की, an adult has 32, जब की एक वेस्ट में 32 teeth होते हैं, next question की जवाते हैं, what helps us to taste food, क्या जो है, हमें भोजर को टेस्ट करने में, क्या help करता है, student जवाते हैं, our tongue, our tongue helps us to taste food, हमारे जो जीव जो है, भोजर को टेस्ट करने में सहायता करते हैं, next question की जवाते हैं, name the five sense organs, नाम पता यह 5 sense organs का, student the organs are, जो organs होते हैं वो eyes, जिसे हम देखते हैं, ears, जिसे हम सुनते हैं, nose, जिसे हम smell करते हैं, tongue, जिसे हम टेस्ट करते हैं and skin, जिसे हम feel करते हैं, यह हमारे five organs हैं, eye, ears, nose, tongue and skin.